हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। इतिहास के प्रमुख व्यक्तित्व की सीरीज में आज अपन बात करेंगे swami vivekananda जी के बारे में। जी हाँ, तो जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी शेयर कर दें और लाइक कर दें। और अगर अभी तक आपने इतिहास के प्रमुख व्यक्तित्व की सीरीज को पूरा नहीं देखा है तो फटाफट से जाइए और सारी सीरीज को आप देख लीजिए। तो शुरू करते हैं swami vivekananda जी के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे इनके जन्म की। तो इनका जन्म हुआ था 12 जनवरी अठारह को कलकत्ता में हुआ था और 12 जनवरी को इनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में कौन सा दिवस मनाया जाता है, कौन सा दिन मनाया जाता है, भाई जल्दी बताओ, जल्दी से कमेंट करके बताना है आप सभी को कि 12 जनवरी को कौन सा दिन मनाया जाता है। अब इनके वास्तविक नाम की बात करें, वैसे तो हम इन्हें swami vivekananda के नाम से जानते हैं, लेकिन इनका वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। इसके बाद हम बात करें इनके गुरु की बात करें कि swami vivekananda नरेंद्र नाथ दत्त के गुरु कौन थे, तो रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु थे और ये रामकृष्ण परमहंस के सुयोग्य शिष्य थे। अब swami vivekananda द्वारा किए गए कार्यों की बात करते हैं तो उन्होंने अमेरिका स्थित शिकागो में सन अठारह सौ तिरानवे में आयोजित विश्व धर्म महासभा में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। भारत की तरफ से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था। जी हाँ, और उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी जो आज भी अपना काम कर रहा है। जो अपन ने पहला कार्य जाना इनका कि सन अठारह सौ तिरानवे में अमेरिका स्थित शिकागो में इन्होंने विश्व धर्म महासभा में भारत की तरफ से सनातन धर्म का प्रतिनिधित्व किया था। तो उस समय जो है इन्हें बहुत ही अलग दृष्टि से देखा जा रहा था उस महासभा में, और इन्हें मात्र दो मिनट का समय दिया गया था उस महासभा में बोलने का। और जैसे ही इन्होंने अपना भाषण शुरू किया और उस भाषण में कुछ शब्द ऐसे बोले, शुरुआती शब्द उनने ऐसे बोले कि पूरी सभा को उन्होंने मेरे भाइयों और बहनों कहकर संबोधित किया, तो पूरी पूरी की पूरी जो सभा थी, पूरा का पूरा जो हॉल था वो तालियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठा और इनका भाषण बहुत लंबा चला था। वहां के लोग भूल ही गए थे कि भाई इन्हें दो मिनट का समय दिया गया है। इतना तेजस्वी भाषण उन्होंने उस सभा में दिया था। इसके बाद इनके साहित्यिक कार्यों की बात करें कि इन्होंने क्या-क्या लिखा है, तो देखिए भाई, राजयोग, कर्मयोग, भक्ति योग, राजयोग, कर्मयोग, भक्ति योग और ज्ञान योग, ये चार किताबें swami vivekananda जी के द्वारा लिखी गई हैं। इनके कथन की बात करें, सभी को पता है इनके कथन के बारे में। इनका कथन है, उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक कि लक्ष्य प्राप्त ना हो जाए। जी हाँ, अब इनकी बात करते हैं मृत्यु की कि इनकी मृत्यु कब हुई थी, तो इनकी मृत्यु बहुत ही कम उम्र में चार जुलाई उन्नीस सौ दो को मात्र उनतालीस वर्ष की उम्र में बेलूर मठ बंगाल रियासत में इनकी मृत्यु हो गई थी, जो समय ब्रिटिश शासन के अंतर्गत आता था। और अब बेलूर कहाँ आता है? भारत के पश्चिम बंगाल राज्य में आता है। तो ये जानकारी हो गई swami vivekananda जी के बारे में। इनका जन्म 12 जनवरी को हुआ था, तो 12 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में मुझे बताना है। ऑलराइट, अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध हैं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। Magnet Brains इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। ई बुक्स और ई नोट्स की लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हैं और इतने सारे कोर्सेस एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। Magnet Brains यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं और यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज की सीरीज को आप सभी को ज्यादा से ज्यादा लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.